हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल SCHOOL MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए हम 10th class की NCERT MATHS पढ़ रहे हैं, जिसका कि हमने चैप्टर नंबर 6 स्टार्ट किया था, TRIANGLE. ठीक है, हम इसकी EXERCISE 6.4 तक देख चुके हैं। आज की जो एक्सरसाइज है वो हमारी 6.5 है। ठीक, आज से हम 6.5 स्टार्ट कर रहे हैं, जिसका कि आज हम पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं आज की क्लास। देखिए, सबसे पहले एक्सरसाइज शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो एक्सरसाइज है वो पाइथागोरस थ्योरम पर बेस्ड है। ठीक है, तो पाइथागोरस थ्योरम आपको पता होना चाहिए, साथ में उसका कन्वर्स भी आपको पता होना चाहिए, तभी हम इसके सवाल बहुत आसानी से लगा सकते हैं। ठीक, तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है कि मान लीजिए एक TRIANGLE दिया है, एक है TRIANGLE ए बी सी। ठीक, इस TRIANGLE में एक एंगल है 90 डिग्री, तो ये 90 का सिंबल होता है। ठीक, अगर एंगल बी क्या है 90 है, तो 90 के सामने वाली जो साइड होगी, ठीक है, मतलब कौन सी, ए सी, उसका अगर आप स्क्वायर करोगे तो वो जो दो साइड हैं उनके स्क्वायर का A B square plus B C square, इन दोनों की जो वैल्यू आएगी वो ए सी स्क्वायर के बराबर आएगी। ठीक है, मतलब पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलता है कि अगर कोई TRIANGLE है, if one angle, angle B is equal to 90 degree, अगर एक कोण 90 डिग्री का है तो ये स्टेटमेंट सही होता है। मतलब 90 के सामने जो साइड होती है उसका स्क्वायर अगर आप करोगे और जो दो साइड बच गई उनका स्क्वायर करके अगर आप जोड़ोगे तो क्या होगा, दोनों वैल्यू सेम आएंगी। ठीक, फॉर एग्जांपल के लिए मैं आपको बता देता हूँ, जैसे इसकी वैल्यू दी है 5, इसकी दी है 3 और इसकी 4, और ये दिया है 90। तो अगर आप 5 का स्क्वायर करोगे, मतलब ए सी का स्क्वायर करोगे और A B square plus B C square करोगे तो दोनों वैल्यू क्या आएंगी, इक्वल। करके देख लेना आप, ये कितना जाएगा 16, मतलब 25 बराबर 25। तो ये पाइथागोरस थ्योरम होता है। ठीक, बेसिकली 90 के सामने वाली साइड को हम बोलते हैं हाइपोटेनियस। ठीक है, इसको बोलते हैं क्या, बेस, और इसको बोलते हैं परपेंडिकुलर। ठीक है, तो इसको P से डिनोट किया जाता है, इसको H से किया जाता है और इसको B से किया जाता है। मतलब हाइपोटेनियस का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या होता है, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ठीक है, ये थ्योरम तभी लगेगी जब TRIANGLE के अंदर एक एंगल क्या हो, 90 डिग्री हो। क्लियर, तो इसे ही क्या बोलते हैं, पाइथागोरस का थ्योरम बोलते हैं। ठीक, अब कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, ये भी कहाँ लगता है, ये भी राइट एंगल TRIANGLE में लगेगा, पर कैसे लगाना है, कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम का मतलब है पाइथागोरस थ्योरम का उल्टा। अभी हमें क्या बता दिया गया था कि if B is equal to 90 तो ये स्टेटमेंट सही होता था। अब इसका उल्टा करना है, मतलब ये स्टेटमेंट बता दिया जाएगा और ये हमें प्रूफ करना है। मतलब अगर किसी TRIANGLE में ध्यान से समझना, अगर कोई TRIANGLE दिया है हमारे पास, उसमें अगर एक साइड का स्क्वायर, मतलब जैसे फॉर एग्जांपल यही TRIANGLE ए बी सी, इसमें अगर हमें ए सी का square is equal to A B square plus B C square दिया हुआ है, ठीक, मतलब एक जो साइड है हमें उसका स्क्वायर दिया है, कैसे दिया है, तो जो बच गई रिमेनिंग साइड उनके स्क्वायर के सम के बराबर अगर हमें दे दे, अगर हमें ये गिवन हो जाए तो हम कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम से क्या बोल सकते हैं कि इस TRIANGLE के अंदर, ये जिसकी साइड आपने ली है, इस TRIANGLE के अंदर एक जो एंगल होगा, एक एंगल क्या होगा, वो 90 डिग्री का होगा। ठीक है, मतलब अगर किसी TRIANGLE की, मान लो ये TRIANGLE है, इसमें इसकी जो साइड है ये, इसको एच बोल दें, कि अगर h square is equal to क्या हो जाए, बी स्क्वायर और पी स्क्वायर के सम के बराबर, मतलब h square is equal to अगर आपको दे दे P square plus B square, ठीक है, तो आप डेफिनेटली बोल सकते हैं कि इसमें ये जो साइड है जिसके ये सम के बराबर आ रहा है, उसके सामने वाला एंगल क्या होगा, 90 डिग्री होगा। ठीक है, तो इसे बोलते हैं कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम। अगर एंगल दिया है तो आप ये स्टेटमेंट लिख सकते हो, पाइथागोरस थ्योरम कहलाता है ये। और अगर ये स्टेटमेंट दिया है साइड वाला, तो आप ये बोल सकते हो कि TRIANGLE के अंदर एक एंगल क्या है, 90 डिग्री। ठीक है, तो इसे बोलते हैं कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम। दोनों ही थ्योरम क्लियर हो गए। अब इसे एक क्या बोलते हैं, बेसिकली ये राइट एंगल TRIANGLE है, तो क्या बोला जाता है, राइट एंगल TRIANGLE. ठीक, पाइथागोरस थ्योरम कहाँ लगता है, राइट एंगल TRIANGLE थ्योरम, इस मतलब राइट एंगल में लगता है। ठीक है, आगे समझ में। अब इसी का यूज़ करके हम क्वेश्चन नंबर वन करेंगे, तो चलिए देखते हैं। ये आगे स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर वन हमारे सामने, देखिए sides of triangles are given below, determine which of them are right angles triangles. In case of right angle write the length of its hypotenuse. मतलब आपको ये कुछ साइड्स की वैल्यू दी गई है, इसमें आपको बताना है कि कौन सी साइड वाली जो वैल्यू है वो राइट एंगल को फॉर्म करेगी। मतलब यहाँ पर क्या लगेगा, कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम। ठीक है, मतलब हम साइड का स्क्वायर करके देखेंगे, अगर उन उस, उसका स्क्वायर क्या होगा, अन्य दो के स्क्वायर के बराबर आ रहा होगा सम के, तो क्या बोल देंगे कि वो क्या है, एक राइट एंगल TRIANGLE होगा। ठीक है, तो अब देखिए कैसे लगाना है, तीन साइड की वैल्यू आप कैसे करोगे, तो जो सबसे बड़ी वाली वैल्यू होती है, सबसे बड़ी वाली, उसको लेना है आपको, उसी को आपको एच मानना है। ठीक है, तो एच स्क्वायर बराबर क्या होता है, P square plus B square, यही होना चाहिए, है ना। किसी भी TRIANGLE में मान लो हम ये TRIANGLE ले लें, ये हमने TRIANGLE ले लिया, इसमें ये है एच, ये है बी और ये है पी। ठीक है, तो एच मतलब सबसे बड़ी जो साइड होती है वो हाइपोटेनियस होती है। ठीक, तो सबसे बड़ी साइड है 25, तो फर्स्ट वाले को चेक करते हैं, 25 का स्क्वायर बराबर क्या आना चाहिए, 24 का स्क्वायर प्लस 7 का स्क्वायर, ये हो रहा 625। ठीक है, ये हो जाएगा 576 प्लस 49, तो जोड़ दोगे तो ये भी कितना जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव। मतलब ये दोनों ही वैल्यू क्या आ रही हैं, इक्वल आ रही हैं। इसका मतलब ये क्या करेगा, एक राइट एंगल TRIANGLE फॉर्म करेगा, ठीक है। और सबसे बड़ी जो साइड होती है वो ही हाइपोटेनियस होती है। तो आप अगर इसमें हाइपोटेनियस निकालना चाहोगे तो इसमें हाइपोटेनियस क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, सेकेंड है थ्री एट सिक्स, इसमें हाइपोटेनियस क्या ले सकते हैं हम, आठ, ठीक है। अब हम इनके इनका स्क्वायर का सम करके देखेंगे कि एच स्क्वायर बराबर P square plus B square आ रहा है कि नहीं। मतलब एट का square is equal to six square plus three square, ये तो चौंसठ हो जाएगा, थर्टी सिक्स और प्लस नाइन कितना हो गया ये forty five. Sixty four is not equal to forty five, मतलब ये राइट एंगल फॉर्म नहीं करेगा, ठीक। अगर नहीं करेगा तो हाइपोटेनस बताने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट देखिए पचास, अस्सी और सौ, सबसे बड़ी साइड क्या है हंड्रेड, तो हंड्रेड का स्क्वायर अगर हम कर देंगे ये किसके बराबर आना चाहिए, एट्टी के स्क्वायर प्लस फिफ्टी के स्क्वायर के, ये आना चाहिए। हंड्रेड का स्क्वायर करोगे दो जीरो और लग जाएंगे, ये लग गए। अब इसका स्क्वायर करोगे ये हो जाएगा सिक्सटी फोर और दो जीरो हो जाएंगे यहाँ से, प्लस ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव डबल जीरो। आप इसको ऐड करोगे ट्वेंटी फाइव को तो ये नहीं आएगा इसके इक्वल। देखो दस हज़ार आ रहा है और यहाँ आठ हज़ार नौ सौ आ रहा है, जो कि इक्वल नहीं है। मतलब ये भी क्या है, राइट एंगल TRIANGLE का फॉर्म नहीं होगा। इसको चेक कर लेते हैं। सबसे बड़ी साइड हाइपोटेनियस थर्टीन, इसको कर लेते हैं थर्टीन का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या होना चाहिए, ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, हो जाएगा one sixty nine is equal to ये क्या होगा one double four plus twenty five. आप इसको ऐड करोगे तो ये जाएगा वन सिक्सटी नाइन और यहाँ भी क्या जाएगा वन सिक्सटी नाइन। मतलब ये पाइथागोरस थ्योरम का स्टेटमेंट प्रूफ कर रहा है। तो कन्वर्स से हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ पर ये स्टेटमेंट सही है, मतलब इसमें एक राइट एंगल ट्राई सॉरी इसमें एक राइट एंगल बन रहा होगा, मतलब ये राइट एंगल TRIANGLE होगा, ठीक। उसी की ये क्या दी है साइड, और हाइपोटेनियस जो होती है वो सबसे बड़ी साइड होती है, मतलब एच की वैल्यू क्या जाएगी थर्टीन। क्लियर। तो इस तरह से हमारा पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब अगले वीडियो हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू। पर फिर भी अगर आपको कहीं लगता है कि कोई डाउट रह गया है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। So thanks for watching. For more update please like share and subscribe.